Hello guys, welcome to my channel PK commerce study. आज की इस वीडियो में मैं रिसर्च पेपर का बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ। तो क्वेश्चन है परिकल्पना का अर्थ, परिभाषाएँ एवं परिकल्पना के प्रकार की व्याख्या करें। तो सबसे पहले मैं परिकल्पना का बेसिक अर्थ बता दूँ कि परिकल्पना वह है जब कोई कार्य या व्यवसाय को प्रारंभ किया जाता है तो सबसे पहले उस व्यवसाय को कैसे, कब और कहाँ करना है आदि बातों की कल्पना पहले ही की जाती है। तो साफ शब्दों में यह कहा जा सकता है कि व्यवसाय प्रारंभ करने से पूर्व चिंतन अर्थात शोधार्थी एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकता जब तक कि वह अपना अनुसंधान कार्य की परिकल्पना पहले ही ना कर ले। परिकल्पना के अभाव में अनुसंधान की ना तो दिशा निर्धारित होती है, ना ही विषय क्षेत्र का ज्ञान होता है। उपकल्पना एक प्रकार से अप्रत्यक्ष तथ्यों का उपयोग प्रत्यक्ष को समझने में किया जाता है, इसलिए इसे प्र, प्रकल्पना, परिकल्पना, पूर्वकल्पना आदि नामों से जाना जाता है। तो अब हम लोग देखेंगे इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है। परिकल्पना का अर्थ, परिकल्पना को शोध भी कहा जाता है। शोध समस्या के चयन के उपरांत उस समस्या पर शोध कार्य को आगे बढ़ाने हेतु परिकल्पना की रचना की जाती है। वास्तविक अध्ययन आरंभ करने से पूर्व शोधकर्ता अनुमान लगाता है कि अध्ययन के बाद किस तरह का परिणाम मिलेगा। साधारण अर्थ में इसी अनुमान को परिकल्पना कहते हैं। शोध समस्या के प्रश्नवाचक वाक्य अथवा कथन में पूछे गए प्रश्न का अंतरिम समाधान युक्त कथन को परिकल्पना कहा जाता है। दूसरे शब्दों में परिकल्पना में समस्या का अनुमानात्मक समाधान समष्टि होता है, छिपा हुआ होता है। परिकल्पना समस्या के समाधान को अनुमानात्मक रूप से समाहित किए हुए एक जांचनीय कथन होता है। उदाहरण के लिए मान लिया जाए कि कोई शोधकर्ता प्राणायाम के अभ्यास एवं स्मृति क्षमता के विकास में कार्य कारण संबंध का अध्ययन करना चाहता है। इसके लिए वह एक समस्या कथन की रचना करता है कि प्राणायाम के अभ्यास और स्मृति क्षमता में किस प्रकार का संबंध है। अब हम लोग देखेंगे परिकल्पना की परिभाषा है। पहला है मैक्यूगन के अनुसार। मैक्यूगन का मानना है परिकल्पना दो या अधिक चरों के बीच संभावित संबंध का परिच्छिन्न कथन है। दूसरी परिभाषा है रेवर तथा रेवर के अनुसार परिकल्पना वह कथन, प्रस्ताव या अभिधारणा है जो कुछ तथ्यों के अंतरिम व्याख्या का काम करती है।
तीसरी परिभाषा है कर्लिंगर के अनुसार परिकल्पना दो या दो से अधिक चरों के बीच संबंध का अनुमानात्मक कथन है। अब हम लोग परिकल्पना के प्रकार को देखेंगे। मनोवैज्ञानिक, समाजशास्त्र तथा शिक्षा के क्षेत्र में शोधकर्ताओं द्वारा बनाई गई परिकल्पनाओं के स्वरूप पर यदि ध्यान दिया जाए तो यह स्पष्ट हो जाएगा कि उसे कई प्रकारों में बांटा जा सकता है। शोध विशेषज्ञों ने परिकल्पना का वर्गीकरण निम्नांकित। पहला है चरों की संख्या के आधार पर। पहला आता है साधारण परिकल्पना। साधारण परिकल्पना से उस परिकल्पना से है जिसमें चरों की संख्या मात्र दो होती है और इन्हीं दो चरों के बीच में संबंध का अध्ययन किया जाता है। उदाहरण स्वरूप बच्चों के सीखने के लिए पुरस्कार का सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। यहाँ सीखना तथा पुरस्कार दो चर हैं जिनके बीच एक विशेष संबंध की चर्चा की है। इस प्रकार परिकल्पना साधारण परिकल्पना कहलाती है। दूसरा है जटिल परिकल्पना। जटिल परिकल्पना से तात्पर्य उस परिकल्पना से है जिसमें दो या अधिक चरों के बीच आपसी संबंध का अध्ययन किया जाता है। जैसे अंग्रेजी माध्यम के निम्न उपलब्धि के विद्यार्थियों का व्यक्तित्व हिंदी माध्यम के उच्च उपलब्धि के विद्यार्थियों का व्यक्तित्व की अपेक्षा अधिक परिपक्व होता है। इस परिकल्पना में हिंदी, अंग्रेजी माध्यम, निम्न उच्च उपलब्धि स्तर एवं व्यक्तित्व तीन प्रकार के चर सम्मिलित है। अतः यह एक जटिल परिकल्पना का उदाहरण है। दूसरा प्रकार है चरों के विशेष संबंध के आधार पर। मैक्गुइगन ने इस कसौटी के आधार पर परिकल्पना के मुख्य दो प्रकार बताए हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं वो दो प्रकार कौन-कौन से हैं। पहला है सार्वत्रिक या सार्वभौमिक परिकल्पना। सार्वत्रिक परिकल्पना से स्वयं स्पष्ट होता है कि ऐसी परिकल्पना जो हर क्षेत्र और समय में समान रूप से व्याप्त हो, अर्थात परिकल्पना का स्वरूप ऐसा हो जो निहित चरों के सभी तरह के मानों के बीच के संबंध को हर परिस्थिति में हर समय बनाए रखे। उदाहरण स्वरूप पुरस्कार देने से सीखने की प्रक्रिया में तेजी आती है। यह एक ऐसी परिकल्पना है जिसमें बताया गया है संबंध अधिकांश परिस्थितियों में लागू होता है।
दूसरा है अस्तित्वात्मक परिकल्पना। इस प्रकार की परिकल्पना यदि सभी व्यक्तियों या परिस्थितियों के लिए निश्चित रूप से सही होती है, जैसे सीखने की प्रक्रिया में कक्षा में कम से कम एक बालक ऐसा जरूर होता है जो पुरस्कार के बजाय दंड से सीखता है। इस प्रकार की परिकल्पना अस्तित्वात्मक परिकल्पना कहलाती है। तीसरा प्रकार है विशिष्ट उद्देश्य के आधार पर। विशिष्ट उद्देश्य के आधार पर परिकल्पना के निम्न तीन प्रकार है। पहला, शोध परिकल्पना। इसे कार्य रूप परिकल्पना या कार्यात्मक परिकल्पना भी कहते हैं। ये परिकल्पना किसी न किसी सिद्धांत पर आधारित है या प्रेरित होती है। शोधकर्ता इस परिकल्पना के शोधना बहुत ही विश्वास के साथ करता है तथा उसकी अभिलाषा होती है कि उसकी यह अभिलाषा होती है कि उसकी यह परिकल्पना सत्य सिद्ध हो। उदाहरण के लिए, करके सीखने से प्राप्त अधिगम अधिक सुदृढ़ होता है और अधिक समय तक टिकता है। तीसरा है शून्य परिकल्पना। शून्य परिकल्पना शोध परिकल्पना के ठीक विपरीत होती है। इस परिकल्पना के माध्यम से हम चरों के बीच कोई अंतर नहीं होने के संबंध का उल्लेख करते हैं। उदाहरण स्वरूप उपरोक्त परिकल्पना का नल परिकल्पना के रूप में निम्न रूप से लिखा जा सकता है। विज्ञान वर्ग के छात्रों की बुद्धिलब्धि एवं कला वर्ग के छात्रों की बुद्धिलब्धि में कोई अंतर नहीं है। एक अन्य उदाहरण में यदि शोध परिकल्पना यह है कि व्यक्ति सूझ द्वारा प्रयत्न और भूल की अपेक्षा जल्दी सीखता है, तो इस परिकल्पना की शून्य परिकल्पना यह होगी कि व्यक्ति सूझ द्वारा प्रयत्न और भूल की अपेक्षा जल्दी नहीं सीखता। अतः उपरोक्त उदाहरण के माध्यम से शून्य अथवा नल परिकल्पना को स्पष्ट रूप से समझा जा सकता है। लास्ट प्रकार है सांख्यिकीय परिकल्पना। जब शोध परिकल्पना या शून्य परिकल्पना का सांख्यिकीय पदों में अभिव्यक्त किया जाता है तो इस प्रकार की परिकल्पना सांख्यिकीय परिकल्पना कहलाती है। शोध परिकल्पना अथवा सांख्यिकीय परिकल्पना को सांख्यिकीय पदों में व्यक्त करने के लिए विशेष संकेतों का प्रयोग किया जाता है। शोध परिकल्पना के लिए एच वन तथा शून्य परिकल्पना के लिए एच जीरो का प्रयोग होता है तथा माध्य के लिए एक्स का प्रयोग किया जाता है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आप परिकल्पनाओं के मीनिंग को बहुत ही अच्छे से समझें। और भी ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको और किस तरह के क्वेश्चन का आंसर चाहिए। धन्यवाद।